Hello friends, welcome to my channel movies all rounder. आज मैं एक्सप्लेन करने जा रही हूँ मूवी The Revenant. ये Movie True Story पे बेस्ड है। इस मूवी के लीड एक्टर Leonardo DiCaprio को बेस्ट एक्टर का ऑस्कार अवार्ड मिला है। मूवी के स्टार्ट में कुछ लोग जंगल में शिकार कर रहे होते हैं। ये लोग जंगली जानवरों को मारकर उनकी खाल को बेचते हैं। तभी इनके ग्रुप पर वहां के लोगों का हमला हो जाता है और वो सबको मार देते हैं। ग्लास का बेटा हॉक और उनमें बस दस लोग ही बचते हैं। वो अपनी जान बचाकर एक बोट में बैठकर वहां से निकल जाते हैं, लेकिन वो एरिया वहां के लोगों का होता है। उन्हें मालूम था कि यहाँ के लोग उन पर कभी भी अटैक कर सकते हैं। दरअसल यहाँ के लोगों की एक लेडी मिस होती है और इन लोगों को ऐसा लगता है कि उसे उन लोगों ने किडनैप किया है, लेकिन हकीकत ये नहीं होती। वो लोग बोट में आगे बढ़ रहे होते हैं तो ग्लास उनसे कहता है कि अगर हम इसी तरह नदी को फॉलो करके आगे बढ़ते रहे तो यहाँ के लोग हमें घेर लेंगे और हम जिंदा नहीं बच पाएंगे। हमें जंगल के रास्ते से जाना होगा ताकि वो हमें देख ना पाए। लेकिन जॉन कहता है कि नहीं, हमें नदी को फॉलो करते रहना चाहिए। हमें नहीं पता कि जंगल के रास्ते में हमें किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। तो उस क्रू का कैप्टन एंड्रयू कहता है कि ग्लास जंगल को बेहतर तरीके से जानता है, हमें उसकी बात माननी चाहिए। एक आदमी उन्हें बचाने के लिए बोट को दूसरी तरफ ले जाने लगता है और वो लोग जंगल के रास्ते जाने लगते हैं और बोट नदी में ही छोड़ देते हैं ताकि जंगल के लोग उस बोट को फॉलो करते हुए दूसरी तरफ चले जाएं। उनका कैप्टन उनसे कहता है कि हम ये खाले यहीं छोड़ देते हैं क्योंकि इतना सारा सामान लेकर आगे बढ़ना मुश्किल हो जाएगा। बाद में हम वापस आकर हमारा सामान यहाँ से आकर वापस ले जाएंगे। और वो सामान वहीं छोड़कर जंगल के रास्ते से आगे बढ़ने लगते हैं। वहाँ बहुत ठंड होती है। उनका सफ़र कई दिनों का था, लेकिन उन्हें इस ठंड का सामना करना पड़ता है। अब रात हो जाती है। वो लोग एक जगह आराम करने रुकते हैं और हम देखते हैं कि जो आदमी बोट में गया था, यहाँ के लोगों ने बोट पर अटैक करके उसे भी मार दिया। के लोग कहते हैं कि उनके पाँव के निशान नॉर्थ की तरफ जा रहे हैं। वहाँ वो लोग आगे बढ़ते जा रहे होते हैं। बारिश भी बहुत तेज़ हो रही होती है। फिर वो लोग एक जगह आराम के लिए ठहरते हैं और सब सो जाते हैं। ग्लास की आंख खुलती है तो वो टहलने थोड़ा आगे जाता है। तभी उसे लगता है कि वहाँ कोई है तो वो राइफल उठा लेता है और तभी वो देखता है कि वहाँ बेयर के बच्चे हैं। लेकिन तभी उसके पीछे से एक बहुत ही बड़ा बेयर आकर उस पर अटैक करता है और वो उसे बहुत ही बुरी तरह इंजर्ड कर देता है। वो उससे थोड़ा ही दूर जाता है तो ग्लास राइफल उठा लेता है और बेयर को वापस हमले करने से पहले वो गन चला देता है जो बेयर को लग जाती है, लेकिन वो फिर भी उस पर अटैक कर रहा होता है। उस गोली का उस पर कोई असर नहीं होता। तभी ग्लास चाकू निकालता है और जैसे ही बियर उस पर तीसरी दफ़ा अटैक करता है तो वो उसे लगातार चाकू मारता रहता है और वो दोनों नीचे जा गिरते हैं और बेयर उसके ऊपर ही गिरकर मर जाता है। और उसके साथी उसे ढूंढते हुए वहां तक पहुंच जाते हैं। वो उसे देख लेते हैं और बेयर को उसके ऊपर से हटाते हैं। ग्लास बहुत ही बुरी तरह इंजर्ड हो चुका था। बेयर ने उसे बहुत ही गहरे जख्म दिए होते हैं।
एक आदमी उसके जख्मों पर पट्टी करता है। उसका बचना अब नामुमकिन था। वहाँ हम देखते हैं जंगल के लोगों को क्रू का छुपाया हुआ सामान मिल चुका होता है और वहाँ आए हुए शिकारियों के पास आकर उनसे कुछ घोड़े और राइफल्स मांगते हैं और वो खाले उन्हें दे देने की डील करते हैं। पहले उनके पास तीर कमान थे, लेकिन अब उनके पास घोड़े हैं अटैक करने के लिए और राइफल्स भी। क्रू मेंबर्स ग्लास के लिए एक स्ट्रेचर बनाते हैं और उसे उस पर लिटा के आगे बढ़ने लगते हैं। आगे जाकर चढ़ाई होती है। ग्लास को साथ लेकर चढ़ना बहुत मुश्किल हो रहा था और उसके साथ आगे भी नहीं जाया जा सकता था। तभी कैप्टन डिसाइड करता है और वो उसे शूट करने ही वाला होता है। तभी उसका बेटा कहता है कि ऐसा मत करो और कैप्टन रुक जाता है और फिर कहता है कि हम ग्लास को यहीं छोड़ देंगे, जो भी इसके पास रहा उसे कंपनी की तरफ से सेवेंटी डॉलर्स दिए जाएंगे। हॉक कहता है कि मैं मेरे डैड के पास रुकूंगा और जिम कहता है कि मुझे पैसे नहीं चाहिए लेकिन मैं भी इसके पास रुकूंगा। तो एक और आदमी कहता है कि सत्तर डॉलर्स तो बहुत कम है, हंड्रेड डॉलर्स लूंगा यहाँ रुकने के। तो कैप्टन मान जाता है और वो वहीं रुक जाता है। नेक्स्ट डे वो ग्लास के पास बैठे होते हैं, उनके पास कुछ खाने को भी नहीं होता। तो हॉक और जिम खाने की तलाश में निकलते हैं और जॉन ग्लास के पास ही रुकता है। जॉन ग्लास से कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम बहुत तकलीफ में हो, मैं तुम्हारा दर्द कम कर सकता हूँ और इस दर्द से तुम्हें आज़ाद कर सकता हूँ। मैं तुम्हारा गला दबाकर तुम्हें मार दूंगा और सबको लगेगा कि तुम खुद ही मर गए। तुम बस पलक झपका कर मुझे इशारा दो। ग्लास काफ़ी देर तक पलक नहीं झपकाता क्योंकि वो मरना नहीं चाहता था, लेकिन बहुत देर बाद वो अपनी आंखें बंद कर लेता है। तो जॉन इसका गला दबाने लगता है। तभी वहाँ हॉक आ जाता है और उसे पीछे हटाता है, लेकिन जॉन उसे लड़ने लगता है। तो हॉक ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है ताकि जिम उसे सुनकर वहाँ आ सके, लेकिन जॉन चाकू निकालकर ग्लास की नज़रों के सामने उसे चाकू मार देता है। ग्लास चाहते हुए भी अपने बेटे को बचा नहीं पाता और वो मर जाता है। फिर जॉन हॉक की बॉडी को एक जगह छुपा देता है। जिम वापस आता है तो वो जॉन से हॉक के बारे में पूछता है तो जॉन कहता है कि वो अभी तक वापस नहीं आया। ग्लास जिम को सच बताना चाह रहा था लेकिन गले पे जख्म की वजह से वो कुछ बोल नहीं पाता। वहाँ जॉन परेशान हो रहा होता है कि किस तरह से निकला जाए। वो जिम से कहता है कि मैंने जंगल के लोगों को इस तरफ आते हुए देखा है, हमें यहाँ से निकलना होगा वरना हमें वो मार देंगे। तो जिम कहता है कि हॉक अभी तक वापस नहीं आया और हम ग्लास को इस कंडीशन में छोड़कर नहीं जा सकते। लेकिन जॉन के बार बार इंसिस्ट करने पर वो ग्लास को जिंदा ज़मीन में दफन करके दोनों वहाँ से चले जाते हैं। कुछ देर बाद ग्लास हिम्मत करके बाहर आता है और ख़ुद को घसीटते हुए हॉक की बॉडी तक पहुँचता है। वो बहुत रोता है कि वो अपने बेटे को बचा नहीं पाया। कुछ देर बाद वो डिसाइड करता है कि इसी हालत में अपने बेटे की मौत का बदला जॉन से ज़रूर लूँगा।
जिम को जॉन की सच्चाई पता चल जाती है कि वहाँ कोई जंगल के लोग नहीं आ रहे थे। तो वो जॉन से कहता है कि तुमने ऐसा क्यों करा, क्यों मुझसे झूठ कहा, क्यों ग्लास को वहाँ मरने के लिए छोड़ दिया। तो जॉन कहता है कि तुम्हें क्या लगता है वो अब तक वहाँ जिंदा होगा? अगर हम उसके पास इसी तरह बैठे रहते तो हम भी मारे जाते। वहाँ ग्लास जैकेट पहनकर रेंगता हुआ आगे बढ़ रहा होता है और वो एक नदी के किनारे पहुँचता है। वो पानी पीता है और बॉटल में स्टोर भी कर लेता है, लेकिन सारा पानी उसके गले से बाहर निकलने लगता है क्योंकि बेयर ने उसके गले को चीर दिया होता है। वो सोचता है कि अगर ऐसा ही रहा तो वो कुछ खा पी नहीं सकेगा और भूखा मर जाएगा। तो उसे एक आइडिया आता है और वो घास को जलाकर उसे गले के इंजर्ड पार्ट पे लगा देता है ताकि उस जगह की खाल आपस में चिपक जाए। ऐसा करते हुए उसे बहुत दर्द होता है और वो बेहोश हो जाता है। वहाँ क्रू मेंबर्स आगे बढ़ते जा रहे होते हैं और वहाँ ठंड भी बहुत ज़्यादा होती है और जॉन और जिम भी आगे बढ़ रहे होते हैं। ग्लास को वहाँ जंगल के लोग नजर आते हैं तो वो नदी के किनारे छुप जाता है, लेकिन वो उसे देख लेते हैं तो ग्लास नदी में चला जाता है, जबकि पानी बहुत ही ठंडा होता है। वो लोग इस पे फायर भी करते हैं, लेकिन लकीली उसे बुलेट नहीं लगती। अब वो नदी में तैरता हुआ बहता हुआ आगे एक किनारे पर आता है। वो ठंड से कांप रहा होता है। ग्लास आग जलाता है और वो कुछ दिन उसी किनारे ठहरता है। उसके पास कुछ खाने को नहीं था तो वो नदी में ट्रैपर बना के मछलियों को पकड़कर खाता था। एक दिन उसे कुछ दूर आग जलती नजर आती है तो वो वहां जाता है तो एक आदमी किसी जानवर का गोश्त खा रहा होता है। तो ग्लास धीरे धीरे उसके पास जाता है। ग्लास को देखकर वो आदमी उस पर तीर का निशाना बनाता है। तभी ग्लास उससे इशारे में कहता है कि मुझे बस खाना चाहिए और वो उसे खाने के लिए गोश्त का टुकड़ा दे देता है। सुबह होती है। वो आदमी ग्लास के ज़ख्म देखकर पूछता है कि तुम्हारा ये हाल किसने किया? तो ग्लास कहता है कि एक बेयर ने मेरा ये हाल किया, मेरे लोगों ने मुझे मरने के लिए छोड़ दिया। कुछ उससे कहता है कि मेरा भी यही हाल है, कुछ लोगों ने मेरे लोगों को मार दिया, मैं साउथ की तरफ जा रहा हूँ, तुम मुझे ज्वाइन कर सकते हो। अब वो उसका साथ देता है और उनके पास घोड़ा भी होता है, इसीलिए उनका सफ़र आसान हो जाता है। वहाँ जिम और जॉन हेड ऑफिस पहुँच जाते हैं। जॉन जिम से कहता है कि उन्हें सच मत बताना वरना हमें फांसी पे लटका देंगे। कैप्टन और उनके साथी पहले ही वहाँ पहुँच चुके होते हैं। जॉन कैप्टन को सब बताता है कि हॉक गायब हो गया और ग्लास की डेथ हो गई, आपने जो डील की थी आप उसे पूरा करें। तो कैप्टन उसे और जिम को हंड्रेड हंड्रेड डॉलर्स दे देते हैं, लेकिन जिम वो पैसे लिए बगैर ही वहाँ से वापस चला जाता है। तो जॉन उसके पैसे भी रख लेता है और कहता है कि अभी वो सदमे से बाहर नहीं आया। जिम को बहुत गिल्ट फील हो रहा होता है कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। ग्लास और हिकुच सफ़र कर रहे होते हैं, तभी वहाँ तूफान आ जाता है। ग्लास बहुत बीमार होता है, वो ठंड से कांप रहा होता है, उसके ज़ख्मों को इलाज की ज़रूरत थी। हिकुच उसके लिए लकड़ियों से एक शेल्टर बनाता है और उसे उसमें लिटाकर वहाँ आग जलाकर उसे चारों तरफ से पैक कर देता है। जब ग्लास उठता है तो वो बाहर आकर देखता है कि हिकुच नहीं होता वहाँ। थोड़ा आगे जाकर देखता है तो हिकुच को किसी ने फांसी पर लटका दिया होता है।
वो समझ जाता है कि ये उन लोगों का ही काम होगा। ग्लास आगे जाता है तो जिस लड़की की वजह से उन लोगों पे अटैक किया गया था वो लड़की उन लोगों ने नहीं बल्कि जिनसे जंगल के लोगों ने हथियार लिए होते हैं उन्होंने किडनैप की होती है। ग्लास उसे उन लोगों से बचाता है और कुछ लोगों को शूट करके घोड़ा लेकर वहाँ से भाग जाता है और उसकी बोतल वहीं गिर जाती है। आगे जाकर वो एक जगह आराम के लिए रुकता है। वो सो रहा होता है, तभी दरख्त पे एक तीर आ लगता है और वो देखता है कि जंगल के लोग उसका पीछा करते हुए यहाँ तक पहुँच गए हैं। वो फौरन ही घोड़े पर बैठकर भागने लगता है। अब तो उन लोगों के पास भी घोड़े थे, वो भी उसका पीछा करने लगते हैं। आगे एक खाई आ जाती है, लेकिन ग्लास वहाँ रुकता नहीं, क्योंकि अगर वो वहाँ रुकता तो वो उसे मार देते। वो अपने घोड़े के साथ ही खाई में गिर जाता है। घोड़ा तो मर जाता है, लेकिन लकीली ग्लास बच जाता है। लेकिन उसका जो जैकेट था वो अब उसके पास नहीं था और वो ठंड से ही मर जाता वहाँ। तो वो घोड़े का गोश्त निकाल कर उसके अंदर ही जाकर सो जाता है। काफ़ी देर बाद तूफान रुक जाता है और ग्लास बाहर आकर अपना सफ़र कंटिन्यू करता है। वहाँ कैप्टन और कुछ लोग खाना खा रहे होते हैं। तभी वहाँ एक आदमी आता है और उनसे कहता है कि ठंड की वजह से मेरे कुछ आदमी मारे गए और कुछ को भेड़िया ने मार दिया, मैं अकेला बचा हूँ, मुझे खाना चाहिए। तो वो लोग कहते हैं कि हम फ्री में खाना नहीं देंगे। तो वो उन्हें कुछ सामान देकर खाना मांगता है जिसमें ग्लास की बॉटल भी होती है। तो वो उससे पूछते हैं कि ये तुम्हें कहाँ से मिली। तो वो बताता है कि एक आदमी घोड़ा चुरा कर वहाँ से भागा था और उसकी ये बॉटल वहाँ गिर गई थी। दरअसल उन्हें मालूम होता है कि ये बॉटल ग्लास की है। तो वो उस आदमी से लोकेशन पूछते हैं और फिर दो ग्रुप में उसे ढूंढने जाते हैं। रात होती है और सामने से कोई आ रहा होता है और वो ग्लास ही होता है। वो उसे देखकर बहुत शौक हो जाते हैं कि वो जिंदा कैसे है। तो वो उन्हें सब बताता है कि उसके और उसके बेटे के साथ उन्होंने क्या करा। ग्लास को हेड ऑफिस ले आते हैं और उसका ट्रीटमेंट करते हैं। कैप्टन जॉन को ढूंढता है तो वो कैप्टन के लॉकर से कुछ पैसे लेकर वहां से भाग चुका होता है। कैप्टन जिम से कहता है कि तुमने ग्लास को वहीं मरने के लिए छोड़ दिया और हमसे झूठ कहा। जिम कहता है कि जॉन ने मुझसे झूठ कहा, मुझे लगा वो मरने वाला है, लेकिन कैप्टन उसे केज में बंद करवा देते हैं। कैप्टन ग्लास के पास जाता है और उससे कहता है कि जॉन भाग गया है। तो ग्लास कहता है कि जिम सच कह रहा था, वो बस जॉन के ऑर्डर्स मान रहा था, मुझे एक घोड़ा चाहिए और गन। तो कैप्टन कहता है कि अभी तुम आराम करो, वहाँ वापस जाना किसी खतरे से कम नहीं। तो ग्लास कहता है कि अब मुझे मौत से डर नहीं लगता, मुझे अपने बेटे की मौत का बदला लेना है। कैप्टन ग्लास के साथ जंगल में जॉन को ढूंढने निकलते हैं। काफ़ी सफ़र करने के बाद कैप्टन ग्लास से कहता है कि जंगल बहुत बड़ा है, हमें अलग अलग होकर उसे ढूंढना होगा। फिर दोनों अलग अलग होकर उसे ढूंढने लगते हैं। ग्लास एक जगह जाता है तो वहाँ वो देखता है कि किसी ने आग जलाई थी, तो वो समझ जाता है कि जॉन वहीं है। कैप्टन जॉन तक पहुँच जाता है, लेकिन जॉन उसे गोली मार देता है। गोली की आवाज़ सुनकर वहाँ ग्लास आ जाता है तो कैप्टन मर चुका होता है। फिर ग्लास एक चाल चलता है, वो कैप्टन को लकड़ी की मदद से घोड़े पर बिठा देता है और खुद दूसरे घोड़े पर लेट के मरने की एक्टिंग करता है, क्योंकि उसे पता था कि जॉन उस पर भी वार करेगा।
जॉन दूर से उसे देखकर उसे ग्लास समझकर गोली चलाता है। जब वो वहां जाकर देखता है तो वो कैप्टन ही होता है। तभी ग्लास घोड़े से उठकर जॉन को गोली मारता है और वो उसके हाथ पे जा लगती है और जॉन वहां से भाग जाता है। ग्लास उसका मुकाबला करने उसके पीछे जाता है। नदी के किनारे आकर उन लोगों की फाइट होती है। ग्लास उसे मारने ही वाला होता है, तभी उसे हिकुच की बात याद आती है। उसने उससे कहा था कि बदला लेना तो गॉड के हाथ में है। तभी वो उसे बिना मारे ही नदी में छोड़ देता है। आगे जाकर वो जंगल के लोग वहां पहुंच जाते हैं और जॉन को पकड़कर उसे मार देते हैं। और अब ग्लास को ऐसा लगता है कि वो उसके पास आकर उसे भी मार देंगे, लेकिन ग्लास देखता है कि उनकी बेटी उन्हें मिल गई और वो ग्लास को वहीं छोड़ देते हैं। वो समझ जाता है कि शायद उनकी बेटी ने उन्हें सब बता दिया है कि मैंने उसकी जान बचाई, इसीलिए उन्होंने ग्लास को जिंदा छोड़ दिया। ग्लास की हालत बहुत ही ख़राब होती है, वो पूरी तरह इंजर्ड होता है और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है।